जय हिंद दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपका कोरोना का वैक्सीन का फर्स्ट डोज या सेकंड डोज का इंजेक्शन लग चुका है तो वैक्सीन के लगने के बाद आपको प्रूफ के रूप में कोरोना वैक्सीन का certificate डाउनलोड करना होता है। तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप certificate डाउनलोड कैसे करेंगे। बने रहे हमारे साथ, वीडियो को शुरू से लेके अंत तक ज़रूर देखें। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब आपने फर्स्ट डोज का इंजेक्शन लगवाने के लिए जो मोबाइल नंबर से अपॉइंटमेंट बुक किया होगा और जिस दिन आपका इंजेक्शन लगा होगा उसके तुरंत बाद ही आपके मोबाइल नंबर पर एक मैसेज आ गया होगा। चलिए मैं आपको वो मैसेज दिखा देता हूं। चलिए मैं आपको अपना मैसेज बॉक्स खोल के दिखाता हूं आपको। वो आपको मैसेज के रूप में आया होगा, वहाँ पर आपका नाम लिखा होगा। देखिए यहाँ पर मैं एक मैसेज आया है मेरे पास, मैसेज लिखा होगा आपका B M N H P S M S लिखा होगा। इस पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए दूसरी लिखा है आपका कि dear Harishchandra, you have successfully vaccinated with your dose Covishield on तीस चार दो हज़ार इक्कीस को बारह बज के चौंतीस मिनट पे आपका फर्स्ट डोज का कोविशील्ड का वैक्सीन लग चुका है। वहाँ पर आपको एक लिंक भी दिया है और लिखा है कि you may download your vaccination certificate. यहाँ पर लिखा है ना कि आप अपना वैक्सीनेशन certificate इस लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मैं बताता हूँ आपको कैसे डाउनलोड करना है। तो आपको सबसे पहले अपने मोबाइल का कोई भी ब्राउज़र खोल लेना है। तो मैं अपने मोबाइल का क्रोम ब्राउज़र खोल ले रहा हूँ। क्रोम ब्राउज़र खोलने के बाद में आपको सर्च करना है covid nineteen vaccine registration. चलिए मैं सर्च सर्च कर लेता हूँ। जैसे ही आप covid 19 वैक्सीन लिखेंगे उसके बाद में रजिस्ट्रेशन आ जाएगा। तो covid 19 vaccine registration पे क्लिक करेंगे। इसके बाद में क्लिक होने के बाद में आपको देखना होगा कि आपको रजिस्ट्रेशन पे क्लिक होना चाहिए और रजिस्टरिंग फॉर वैक्सीन इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको एक वेबसाइट आपको खुल जाएगा, वो होगा कोविन गवर्नमेंट का वेबसाइट। इसके बाद में यहाँ पर पूछा जा रहा है रजिस्टर्ड या साइन इन फॉर वैक्सीनेशन। तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर देना है। वही मोबाइल नंबर देंगे जो आपने मोबाइल नंबर से अपॉइंटमेंट बुक किया होगा या आप इंजेक्शन लगवाते समय आप अपने हॉस्पिटल में अपना जो मोबाइल नंबर दिए होंगे। तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल करेंगे। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद में गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। जैसे ही गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आ जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर आप फिल करेंगे और वेरीफाई एंड प्रोसीड बटन पे क्लिक करेंगे।
इसके बाद में देखिए आपसे जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि आप एक मोबाइल नंबर से चार लोगों का वैक्सीनेशन करा सकते हैं। तो देखिए मैंने एक नंबर से चार बंदों का वैक्सीनेशन मतलब किया है, लेकिन अभी सबका हुआ नहीं है, केवल एक का हुआ है। तो यहाँ पर लिखा है ना पार्सली वैक्सीनेटेड, मतलब एक डोज आपका वैक्सीनेशन का एक डोज लग चुका है। और लिखा है कि सत्ताईस days left for second dose, यानी सत्ताईस दिन बाकी हैं सेकेंड डोज वैक्सीनेशन लगवाने के लिए, क्योंकि सेकेंड डोज का वैक्सीनेशन 28 से 42 दिन या 28 से छप्पन दिन के बीच में लगता है। इसके बाद में यहाँ पर लिखा है देखिए डोज फर्स्ट पे आपका क्लिक हो गया, सही का निशान लिखा है डोज। इसके अंदर है कि A P H C and वासी, यानी कि 30 अप्रैल को आपको इस सेंटर पे आपका वैक्सीनेशन का फर्स्ट डोज लग चुका है। इसके बाद में आपको नीचे दिया गया है ऑप्शन Certificate, उस Certificate पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप Certificate पे क्लिक करेंगे, Certificate पे क्लिक करते ही आपका covid वैक्सीन का Certificate डाउनलोड हो जाएगा। केवल फर्स्ट डोज का Certificate आपको डाउनलोड हो जाएगा। जब आपका सेकेंड डोज भी लगेगा तो उसके बाद में नीचे ऑप्शन उसका भी आ जाएगा Certificate डाउनलोड करने के लिए। तो चलिए मैं आपको अपना Certificate डाउनलोड करके दिखा देता हूँ कि आपका covid 19 vaccine का Certificate कैसा होता होगा, कैसा होगा। देखिए ये मेरा डाउनलोड हो चुका है। उसमें आपका लिखा होगा कि किस डेट को आपका वैक्सीनेशन हुआ है, किस का इंजेक्शन लगा है, कोविशील्ड का लगा है या कोवैक्सीन का आपको इंजेक्शन लगाया गया, यानी वैक्सीन का नाम यहाँ पर लिखा होगा, आपका नाम लिखा होगा, आपका रेफरेंस आईडी लिखा होगा, आपका आधार नंबर लिखा होगा। देखिए यहाँ पर लिखा है। और आपका वैक्सीनेशन यानी टीकाकरण किस स्थान पे हुआ है उस स्थान का नाम भी यहाँ पर लिखा होगा। तो ये था आपका Certificate. तो ये आपको डाउनलोड करके सेव करके रख लेना है। इसकी आवश्यकता शायद आपको सेकेंड यानी कि सेकेंड डोज लगवाने में पड़ सकती है या नहीं भी पड़ सकती है, लेकिन आपको रख लेना है कि आपको कौन सा वैक्सीन लगा है, कोविशील्ड का लगा है या कोवैक्सीन का लगना है। इसके बाद में बैक आना है। बैक आने के बाद में यहाँ पर लॉग आउट बटन है, इस पर आप क्लिक करके लॉग आउट हो सकते हैं। चलिए मैं लॉग आउट हो जाता हूँ। लॉग आउट हो गए। इसके बाद में जैसा कि आपको पता है कि 18 साल के ऊपर सभी लोगों का vaccine registration स्टार्ट हो चुका है। तो अगर अभी तक आपने अपने वैक्सीन के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो अभी रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, उस वीडियो को देखकर आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं।